मद्य प्रदेश में उसस से ज्यादा बारिश के चलते कई शेत्रे डूबने में आ गए हैं और अब मौसन विभाग भी यह मान रहा है कि बारिश ज्यादा होने की वज़ा से फसलों को काफी नुकसान जिलना पड़ सकता है जब हमने क्रिशी महा विध्याला के प्रोफेसर संजी शर्मा से बारिश के चलते बातचीत की तो उन्होंने बताया कि मद्य प्रदेश में भारी बारिश के चलते कई फसलों को काफी नुकसान देखना पड़ता है और खासकर जो नर्मदा नदी के आसपास की शेत्र हैं वहाँ तो फसले लगबग चौपईटी हो गई हैं और साथ ही सभी किसान पानी को फसलों में भरा ना रहने दे उसे निकासी का रास्ता बनाएं ताकि फसले खराब ना हो यह जो लगातार बारिश हो रही है और काफी आती रष्टी हुई है जिन शेत्रों में महाँ पर निश्यत्रूप से जो हमारी फसले हैं उनको पर विपरीत प्रभाव पड़ा है आभी भी कई शेत्रों में जो हमारा सोयवीन की फसल है, वहाँ पर जल लगनता की स्थिती बनी हुई है, तो इस जल लगनता के कारण भी हमारी फसलों को नुक्सान हो रहा है, जिसलिए हम किसान बंदों से कहना चाहूंगा, जहां भी जल लगनता है, वहाँ पर निकासी की व पतले हैं उसमें पॉट्स में ही जर्मनेशन सीट्स का स्टार्ट हो गया है तो इस तरीके से कुछ विपरीत प्रभाव में नजर आ रहे हैं जिसके करन उद्पादकता पर पुढ़ाओ पर सकता है झाल